नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपके अपने YouTube channel Sanawal EduTech में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Shekhawati University exam form 2021 के लिए महत्वपूर्ण खबर आपको बताएंगे कि आज से क्या एग्जाम फॉर्म अप्लाई होंगे या नहीं होंगे, नोटिफिकेशन अब तक क्यों नहीं आया इसका भी कारण बताऊंगा। और नोटिफिकेशन जो पिछली बार आया था वो भी आपको मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूं कि वो नोटिफिकेशन कहां पे आया था, तो क्या वो नोटिफिकेशन फेक है या सच है, तो उसका भी हम आपको बताएंगे। एग्ज़ाम फॉर्म क्या पोस्टपोन्ड होंगे या नहीं होंगे ये भी डिटेल से बात करेंगे। तो तीन मार्च वाली जो खबर है वो फेक न्यूज़ थी या नहीं थी, या आज से स्टार्ट होंगे या नहीं होंगे। तो अब बात कर लेते हैं आगे जो न्यूज़पेपर में आई थी खबर वो उसके बारे में, और उसके जैसे ही वो नोटिफिकेशन क्यों नहीं आ रहा ये भी कारण आपको मैं बताऊंगा। तो देखते हैं पहले सबसे पहले। जी हाँ दोस्तों, तो हमने जो शेखावाटी यूनिवर्सिटी की साइट आ चुकी है, गूगल पे आपको टाइप करना होगा, उसके बाद में आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद में अब देखेंगे जो नोटिफिकेशन कहाँ पे आता है और कैसे चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म, इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ देखेंगे, देख सकते हैं यहाँ 25 तारीख का नोटिफिकेशन आया, उसके बाद में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो नोटिफिकेशन नहीं है और यह भी यदि स्टार्ट भी एग्ज़ाम फॉर्म नहीं है तो देख लेते हैं कि स्टार्ट हुई है या नहीं हुई। और जो न्यूज़पेपर में खबर आई थी वो भी आपको बताने वाला हूं। तो देख सकते हैं यहाँ पर एग्ज़ाम फॉर्म का कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। नोटिफिकेशन एग्ज़ाम फॉर्म स्टार्ट होने से दो तीन दिन पहले नोटिफिकेशन आता है, उसके बाद में एग्ज़ाम फॉर्म स्टार्ट होते हैं। अब देखते हैं जो न्यूज़ आई थी, जो यहाँ पर आपको न्यूज़ का ऑप्शन दिख रहा होगा, जो शेखावाटी यूनिवर्सिटी टाइप करेंगे उसके बाद में न्यूज़ का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, इस पर क्लिक करेंगे। अब एक खबर देखेंगे कि ये सच्ची है या गलत है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका जो फर्स्ट है, तीन दिन पहले खबर आई थी पत्रिका के न्यूज़पेपर में, सीकर के अंदर जो पत्रिका पेपर आता है राजस्थान पत्रिका का, उसके अंदर ये खबर आई थी, उस पर क्लिक करेंगे हम। जैसे ही आपने इस पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं जो आपके जो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देख सिलेबस में नहीं कटौती। तो यह पहले भी आपको बताया था कि न्यूज़पेपर में जो खबर आई है ये तो क्या है, सच है। सिलेबस में आपकी जो सिलेबस है सौ परसेंट रहने वाला है, कटौती नहीं होगी। अब यहाँ से देख लेते हैं तीन मार्च से आवेदन स्टार्ट, यानी कि तीन मार्च से आवेदन स्टार्ट, ये भी खबर क्या है तो पक्के। कई स्टूडेंट बोल रहे थे सर ये न्यूज़ आपकी जो न्यूज़ बताई थी आपने पिछले वीडियो में वो बिल्कुल भी फेक न्यूज़ है, फेक न्यूज़। तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि जो पत्रिका न्यूज़ है, हम तो पत्रिका न्यूज़ बनाते नहीं है, ये जो बनाते होंगे वो फेंक थोड़ी बनाते होंगे पत्रिका वाले। तो बात करते हैं जो राजस्थान पत्रिका न्यूज़ में पेपर में खबर आई थी, तीन दिन पहले आई थी, आप वहां से देख सकते हैं। तो तीन मार्च से आपके जो एग्ज़ाम फॉर्म भरे जाएंगे, अब तीन मार्च तो आज ही है, नोटिफिकेशन आया नहीं, तो नोटिफिकेशन यानी कि साथ में नोटिफिकेशन आ सकता है, एग्जाम फॉर्म स्टार्ट होंगे तब जैसे ही एग्जाम फॉर्म स्टार्ट हुए यहाँ पर लिंक आ जाएगी, उसके अंदर नोटिफिकेशन का ऑप्शन भी आ सकता है। तो आज शाम तक ये एग्जाम फॉर्म स्टार्ट होंगे ज़रूर, क्योंकि तीन तारीख इन्होंने फिक्स कर दी गई है। यदि पोस्टपोन्ड होते एग्जाम फॉर्म तो पहले नोटिफिकेशन जारी किया जाता है, उसके बाद में पोस्टपोन्ड होते हैं एग्जाम फॉर्म। तो ये आपको मैं बताने वाला हूँ। कई स्टूडेंट पूछ रहे थे ये फेक न्यूज़ है, ये गलत न्यूज़ है, आपने स्टूडेंट स्टूडेंटों के साथ गलत फेक न्यूज़ बता रहे हैं आप। तो मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि ये जो न्यूज़ थी जो पत्रिका के न्यूज़पेपर में आई थी, इसलिए हमने बताई थी। हम बिल्कुल भी फेक न्यूज़ नहीं बताने वाले हैं। तो आपके सामने दिखा भी दिया हूँ कि ये कहाँ पर आप देख सकते हैं इसको। तो आज इससे स्टार्ट होंगे, नोटिफिकेशन जस्ट कभी भी आ सकता है और एग्ज़ाम फॉर्म छः या सात बजे के बाद में स्टार्ट होंगे, आज हो सकते हैं। जैसे पहले नोटिफिकेशन आएगा तो भी आपको बता दिया जाएगा, अगर एग्जाम फॉर्म स्टार्ट होंगे तो बता दिया जाएगा। यदि एग्जाम फॉर्म पोस्टपोन्ड होते हैं तो भी आपको इन्फॉर्मेशन कर दिया जाएगा, अन्यथा आज ही एग्जाम फॉर्म स्टार्ट होंगी, नहीं होते तो यहाँ पर कंफर्म कोई न्यूज़ आती। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।